आज की हमारी online classes में हम भी बात करेंगे custom formatting की number formatting के बादे में हम बात करेंगे आज हम बात करेंगे नंबर फॉर्मेटिंग की तो इसको देख लेते हैं तो अगर कुछ भी नंबर कुछ भी लिखते हैं तो जर्नल होता है जैसा लिखोगे उस तरह से आपका कनवर्ट हो जाएगा जनल के बाद दूसरा आता आपका नंबर नंबर में क्या होता है यहां पर हमारे पास आता है निगेटिब नंबर को नंबर को निगेटिव में रख राया है तो क्या होना चाहिए तो निगेटीव में आपका सिर्फ माइनस का सिंबल देगा जिनरी जैसा होता है उसके बाद यहां पे होगा वह गा ब्राइकेट में कि जो भी डर्म डालेगे तो रेट कलर नहीं होगा ब्राइकेट हो जागा इसमें रेट कलर होगा और यहां नीचे रेट और राइकेट दोनों होगा इसको अपलाए करके दिखाता हो जाहिए तो इसमें अगर मैंने मालेजी एक भी नंबर में यह दे दिया तो माइनस सब्सक्राइशा ही दिखेगा तो इसमें माइनस का सेंबल पर जाएगा लेकिन रहेगा माइनस में ही इसका यूज हम लोड निगेटिपस में करते हैं नंबर में इसके बाद करेंसी आता है एक यह हुआ है यह आपकाहण से अपरेटर लग जाएगा इसमें थाउजिन सेपरेटर जो होता है वह है वह आपका और में 145,000 ने दालता हूं तो यह देखिए एक सुपचास हजार हुआ है जैसे 10 लाख हो जाएगा एक कॉमा पड़ेगा कि 1,50,000,500,000 तो यह इस फॉर्मेट में है उस फॉर्मेट में चलता है आव कि बात करें कि इसमे मेट करें तो इसमें आप अपने कि के डिश कर सकती हैं जो कि अच्व कर Ee जोग मगा हो इसमें रुपीज्स का स्यार आपको देखेंगा और हैं इंडिया में देखे दूँ इंडिया होगा है अगर आपके बास बिंडो एट तो नहीं हुआ इसलिए पहले बना था और उपीज का सेंबल इंट्रिज बाद में होगा है इसलिए अपडेटेट नहीं था लेकि विंडो टेन है विंडो एट है उसमें सेंबल होता है कि नमीन जी में यवाज आपको आ रही है नमीन जी क्या सुनपा रहे हैं मैं आपको नहीं सुनपा रहा हूं लगर आपको माइक काम नहीं कर रहा है यहां पर आपका अकाउंटिंग में इसमें कर्यंसी में आपका यही होता है कर्यंसी का सेंबल अपनी सावगा रहे सकते हो प्रज़िके सेंबल के अलावा आप उसके कर्यंसी कोड भी ले सकते हैं कि इसमें में ब्रक हो अब आपने डीटा बनाया हुआ है तो अब जोरी नहीं चाहिए में ऐसे दिखाए ऐसे लिखा वा तो क्लियर हो लेकिन आपडार का साइन लगा दिया तो डालर का साइन तो तो बहुत सारे इतने सारे डॉलर है तो इसलिए हम इसकी करणसी कोड को लेके चलते हैं कि उसके पर एकांटिंग में आप आते हैं तो एकांटिंग में आपको यहां पर कैसी कोड बिद्र सब्कर्ण करते हैं जिसे में पास बहुत सारे डेटा है एक पर डेटा देले तो बहुत सारे में जैसे कि आने बहुत सारे जीरो हमने दे रखे हैं बहुत सारे हमने जीरो दे दिया मैं इसको सेलेक करता हूँ और सेलेक्ट करके अगर मैं जाता हूँ एकाउंटिंग में जाता हूँ इसको नन कर दिया है तो क्या होगा कि जो जीरो होगा और डैस हो जाएगा जो दैस जो हुआ है यह आपका डैस जस्ट वीजबल हुआ है क्योंकि स्पेशल रूल के अकॉर्डिंग जो इसके अकॉर्डिंग के जलिए आप उजिनल वैलू को चेंज नहीं कर सकते हैं को मैंटिंग कर्ण्ट चैंज दे जस्टेंग विजुविटी थी तो इस अबकॉर्टी को नहीं किया आपकी विजुविजुविटी को चेंज किया और येटिक नहीं किया रमेज जार रमेज जी है अब यहां पर डेट पर आते हैं तो डेट के आपके फॉर्मेट्स है अपनी जाब से ले सकते हैं लेकिन अगर आपने टाइम डाला हुआ से मालेज है कि मैं किसी का ओवर टाइम 45 बस के 36 मिनार डाल दिया अब इसको किसी ने गलती से जर्नल में आपका चेंज कर दिया तो यह नंबर हो जाएगा तो अगर मैं यहां पर आता हूं और इसमें से कुछ चीजे से इस्तर स्लेक्ट कर लिया ति आपको 24 गंडी से ऊपर नहीं दिखाएगा देखिए आप एक 36 दिखा रहा है क्योंकि 24 गंडी के बाद एक दिन हो जाता है सिस्टम में इसको सेलेक्ट करेंगे तो आप लिखने के बाद परसेंटेज में कनवर्ट करना चाहते हैं तो आप यहां से भी परसेंटेज लगाते हैं वहां से लगाते हैं तो नहीं होता है अधिर आप अधिर जो आप अधिर आप अधिर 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 वह जो आप आप अधिर नहीं है तो जैसे सेकंड में हमारे को एंधिम लाना हो या फिर फिर्स्ट वाले से इंविएंपयम अटा ऊथा नहीं हो तो वह कैसी करेंगे अधिर के फॉरमेट में यह दाइगे अधिर अगर फिर भी नहीं पाघता से है तो मैं आप यहादिया दस पास के भी छृत मिनल कि इसके लिए अब दो तरीक्या है अगर आप टाइम लगा है अधिक है इसके इसके ऊपर अपना ताइम पर लगा है अगरे कि लिए फ्रेक्शन अजा और फ्रेक्शन पर अब और अप्रेक्शन चाहिए आप सेलेक्ट कर दिजिए यह आप लेबल ऑके किजिए टीव वाइंट टू आ जाए अब इसमें और आती है बात जैसे कि माल देजिए कि मुझे चेक नुमर लिखना है और हम सिंगल कोड जो लगाते हैं तो सिंगल कोड लगाते हैं और लिखते हैं अब इसमें फॉरमेट्स में जाता है और यहां पीए मैं लिखने हैं टेक्स्त को सेकते हैं अब यहां फीर जचने हैं इसे मैं लग जोरूत लगिए कि लिकत तो कब होगी जब किसी ने आपको चेक नमबर दिया है उसमें 0 है सैट नहीं किया है को जिस कब गुदिए इसमें जिक कम है उतना 0 इसमें डालना है को राइट क्लिक करता हूं फॉर्मेट सेल पर जाता हूं कस्तम पे आता हूँ और 1, 2, 3, 4, 5, 6 इस टाइम जीरो डाल दाता हूँ तो यहाँ पे आपको दिख़रा होगा लग गया तो यह एक्ट्वल में जीरो नहीं यहाँ अगर मैं यहाँ पे जाओ यहाँ पे और सिंगल को लगाके जिवर जिरो जिरो तो फाइब लिप तो इन दोनों के बीच में अगर मैं देता हूँ तो आप देखेंगे कि दोनों देखने में पे एक जैसे है बर एक्चुली में नहीं जैसे नहीं है एक जैसे कैसे होगे तो एक जैसे होमें के लिए हमें इस पे टेक्स्ट फॉर्मल अप्लाई करना हो ठीक है इसमें मैं तो कस्तों फॉर्मटी के लब चीज़ें दाल देते हैं तो, फॉर्मेंटिंग जस्ट इसकी विजिलेटी चेंज करता है और यह एक लिए आपको को टेक्स्ट फॉर्मला लगाना पड़ेगा इसी कोड़् की योज करना पड़ेगा जो हम कस्तों फॉर्मेंटिंग की यउज का है अच्छिए उसका फॉर्मेंटिंग ये काई आब लगाता हूं तो नहीं लगता है तो हम कस्टम में जाएंगे यहां पे प्लास्ट नाइन वान वान इसके वाद डबलेट जी रोट शरी डबलेट नम्मर नहीं है यहां पर जीरो जीए मैं यहाँ पर नमबर डालता हूँ तो देखे प्लस नाइन अट्रमाटिक रख जाता है तो आप देखे क्या हो दिक्कत है कि जैसे में प्लस नाइन वन हटाता हूँ तो आप देखे क्या हो दिया ठीक है एक बार रिपीट कर दोगे आप रिपीड क्या है एक यहां पर आया है और वामट सेल पर आप रिस पर कस्तम पर पर और यहां पर तो इडाल दिया आँने and okay करते ही अब इसमें कोई भी नमबर लिखेंगे आप चाहे जितना भी डिजिट का हो को उसके आगे प्लस नाइन लगा दना अगे है अगे में जड़ा ने से मिपने जड़ा लगा दिया दो जी वाला लगा दिया अगे कि इसमें अगर हमें गलत नमबर डालता हम कि क्या होता है मुझे चाहिए कि जीरो नहीं लगा है मतलब कि इससे पता नहीं चलता कि कौन सा नमर कितना डिजिट का है इसमें हैश लगा सकता हूं तो हैश भी लगाएंगे तो भी आपका प्रिफिक्स आजाता है अब इसमें यह तो हो गया लेकिन प्रॉल्म है कि यह हैश और फंडा किया है मैं बताता हूं थोड़ी दिर्व जाइए इसमें एकाउंट नमबर लिखा तो एकाउंट नमबर जो लिखते हैं आप तो 10 डिजित दिखता है जैसे मैं 12 डिजित दिखता हूं तो सेंट्रीफिक्ट हो जाता है तो मैं 12-13 डिजिट का एकाउंट नंबर जैसे होता है अगर मैं उसको दिखाना चाहूं तापको कुछ लिए करना है कस्तम में जाना हो एक हैस यहाँ लिख देना है लेकि यह भी आपका 15 डिजिट तक ही दिखेगा सुलामा डिजिट जैसे आप डालेंगे वो जीरो हो जाएगा क्योंकि आपकी कंप्यूटर की क्यापिसिटी जो है 15 डिजिट तक की ही है उससे उपर का वो नहीं करता है ठीक है कंप्यूटर की लिमिट सिर्फ 16 डिजिट की होती है नहीं कल्कुलेशन कल्कुलेशन करने का क्यापिसिटी 15 डिजिट तक का ही होता है अब आपको इससे ज्यादा लिखना है तो सिंगल को लगा के टैक्स में जितना मर्जी सोलह बतीस जार सम्थिं लिख सकते हो पर वहता है जिए जिए कि है जैसे कि मैंने कुछ नंबर लिखा ये तेकि मुझे लिखना था MRP के साथ MRP 1500 या पि कुछ ऐसा प्रिफिक्स लगाना था तो टेक्स्ट है अगर मैं लगा दिया तो इस पे किसी बी तरह की कैलकुलेशन नहीं कर पा हो जो क्यों कि टेक्स में किसी भी तरह की मैंतेमेरिकल कैलकुलेशन नहीं हो सकता तो मुझे खुलना चाहिए नंबर लेकिन वीज़वर होना चाहिए MRP इस तरह से इस केस में हम लोग कस्टम पॉमेटिंग में जाते हैं और हम चाहते हैं कि इसके आगे कोई प्रिफिक्स या सफिक्स लग जाए तो MRP हमने यहाँ पर लिखा MRP के बाद आपको जीरो और हैज दो में से कोई एक डालना परेगा आप नहीं डालते हो तो सिर्फ MRP दिखेगा आपका नंबर जो है और नंबर आपका नहीं दिखेगा तो नंबर को शो करने के लिए मुझे देना होगा तो अगर मैंने जीरो दिया जैसे मैंने यहाँ पर दो जीरो दे दिया तो भी कोई प्रॉलम नहीं है दिखेगा लेकि जैसे में फाइब लिकूंगा तो यह अपने आपको मैंटें कर लेगा जीरो फाइब दो डिजिट मैंटें कर देगा तो हैस डालते हैं तो हैसा कोई प्रॉलम नहीं है जितना जिनों डाले उक्से तो फाइब नहीं पढ़ने वाला है थीक है यहां पर मैंने क्या किया कस्तम में गया और यहां पर मैंने यहां पर जीरो हैस और फिर यहां पर दिया रूपी इज और 00 और यहां पे दिया पैस है पीस में अब बली है कि मैं इसमें 00 क्यों नहीं लगाया मैं यहां पे 00 लगा सकता था इससे प्रोलम कह ओता है कि जब मैं disappointment कुछ लिखता तो यह 00 पैसे आता है जो कि और लगता है हैस लगा दियते हैं अगर मैं यहां पर hash लगा दिया तो क्या होगा इससे में रूपीस 50 पैसा दिखेगा वह भी और लगेगा और हम एक 0 एक हैस लगा देता हूं तो एक जिरो लगाने पर क्या होगा फिर तो जिरो फाइप दो डिजिल मेंटेंड नहीं करेगा इसलिए मैंने एक 0 और एक हैस यहां पर लगाया है और यहां पर दिखिए यहां पर आपका है 00 पैसे इसमें डॉट डेशन में हमेशा 0 लगाईएगा क्योंकि इसमें अगर आप हैस लगा दीजिए तो फिर वह 60 के लग जिरो ही आप लगा है अगर आप केड़ कार्ड का नंबर माली जी लिखना है मुझे तो मैं फर्स डिजिट और लाज डिजिट की दिखाना चाहता हूँ तो कस्टम में कुछ इस तरह से लिख सकता हूँ अब हैस यह जिरो भी दे सकते हैं अब यहाँ पर मैंने नंबर डाला ठीक है इस तरह से हो गया तो कस्टम में का यूज ही होता है कि हम लिखे कुछ और और शो कुछ और ठीक है सर कि हम लिखे कुछ और और शो हमारा कुछ और इसलिए हम कर्स्टम प्रमेंटिंग का इस्तमाल करते हैं जो को डाउट या कुश्चन है नो इसमें डाउट नहीं है बत एक पूछना था जो फ्रेक्शन है न उसमें एक हैवल्स और कैटेगरी बनी हुई थी तो इसके बारे में बता दू क्या अफ्रेक्शन में यहां पर आपके फ्रेक्शन है तो इस्टम के आदर से अपने हाफ लिबल कर दिया ते क्या करेगा कि जो डेस्टमन होगा ना उसको बाड़ कर देगा कि बजास था इसमें 1 by 2 कर दिया अगर ने कौार्टर कर दिया तो यह 2 by 4 हो जाएगा चालते दुजना इससा यह आपका 4 by 8 हो जाएगा यह 8 by 16 हो जाएगा समझें थोड़ा इसका कॉंसेप्ट नहीं पता है कि किस लिए यूज होता है थोड़ा उसके बारे में क्या होता है कि कुछ ऐसे mathematics जो हम लोग यूज करते हैं जैसे कहा करते हैं इसमें जैसे की लक्रिया काम होता है तो लक्रिया काम में माने कि ढ़ाई नहीं होता है one by two होता है एक काज समझें तो बहुत सार जगों इसका यूज होता है तो अगर आप पढ़ गया इसका यूज हम करते हैं और एक जैसे मांदो मैंने एक सेल में एक कोई मतलब फ्रैक्शन में दिखानी है जैसे मैं दिखाना जाता हूं 0051 और फिर वन नाइट तो इसको कैसे दिखा सकता हूं जाता है विजिबिल्टी में दिखाना दें 0015 बटए तो यह जब मैं 005 नहीं लगाता हूं वन फाइव श्लैश वन नाइट लगाता हूं तो वह डेट में या कुछ ऐसा बदर जाता है जाता हूं आप चाहते हैं कि चार डिजिट पहले तो इसके बाद आप स्लैश देना चाहते हैं उसके बाद चाहते हूं लिए हैं बहुत है जब लगाता हूं तो अब यहां पर देखिए मने 15 प्रवाव लिख सकते हैं फिवी आपर डिजीर तो मेंटेन होगा लिए जैसे पालो मैं एक बटा उनीस लिखने लिखना चाहता हूं बत वह डेट में कर्वर्ट हो जाता है लुकूल कशते हैं है Caroline कर सकते हैं सिंग्ल गवारी अगडें सकते हैं इसकते हैं को यहाँ तोują सकते हैं सब्सक्राइब एक नावक permitted यहाँ सकते है यहाँ पे कि 0 है इस मैं है यहां एक प्राइल कोंगा ते इसे डिकानी चुलता ना देखा दिकाना को बॉंड़ को गोगाना अब एक एक पुनिस लिखा देखाएक को महा हुता को कर्वार मीजाजको के जाफो कशा सुपता है को कल दो अडिया प्योड़ा प्यों खोचे ऐसा अप्रमर्वान क्षै लो खिया अजया घॉड़ा है क्पू़ा है लोगा है क्पू़ा है क्पू़ा है क्षै टी मैं तो रैस क्जू़ा है हुआ है कि रोड़ा देना पेलेगा दो दो बटा ठाड़ा चाहिए दो सा ठाड़ा अधिन पर आप लोगों को मैंने बुक बेजा है एक आर्टिकल के अगी कि पार्ट है उसको पढ़ने के लिए प्लीज उसको एक बार अच्छे तरीके से स्टड़ी कर लें इसको सब्सक्राइब कर दिया है तो दस्क्राइब अधिया दिश्चियुद